हाय बच्चों, नई क्लास, नए टॉपिक्स और नए सवाल के साथ हम दोबारा आए आपके सामने। ठीक है बच्चों, तो अब सबसे पहले बात करते हैं कि आज क्लास में क्या होने वाला है बच्चों। इससे पिछली क्लास के बारे में भी याद कीजिए आप, क्या कराया था आपको। इससे पिछली क्लास में बच्चों आपको हमने प्रश्नावली 3.2 पूरी ख़त्म करा दी थी, आप देख सकते हैं डे बाय डे इस क्लास को। ठीक, उसी क्लास में बच्चों जब हमारी एंडिंग हुई थी, मैंने आपको थोड़ी बहुत कुछ परिभाषाएं भी लिखाई थी। किसकी परिभाषा थी वो? आव्यूह के परिवर्त की। जैसा आप यहाँ देखिए, देखो एक आपको मैंने एक हल्का सा हिंट भी दिया था, उस समय परिभाषा बताई थी किससे दिखाया जाता है, उसकी विशेषताएं भी आपको लिखाई थी मैंने। तो आपको ये याद आ जाएगा बच्चों, अगर ए कोई आव्यूह है ए बी सी डी, आपको तुरंत याद आ जाएगा कि ये अगर कोई आव्यूह है। और आव्यूह क्या होने चाहिए थे बच्चों? वर्ग आव्यूह, जिसकी पंक्ति और स्तंभ बराबर होते हैं। तो मैंने बच्चों आपको क्या बताया था? परिवर्त। परिवर्त आव्यूह आपको मैंने क्या बताया था क्या होता है, उसको किससे दिखाते हैं? ए के डैश से। डैश का मतलब आपका परिवर्त के बारे में वो पूछ रहा है। ए का डैश क्या करना है, देखो उसमें पंक्ति को स्तंभ में, स्तंभ को पंक्ति में चेंज कर दो भैया। यहाँ देखो, ये आपको एक हल्का सा हिंट दे रहे हैं आज नया टॉपिक शुरू करने से पहले। पंक्ति बच्चों क्या है, पहली पंक्ति ए बी, किसमें लिख दो इसको? स्तंभ में। ये आ गया आपका ए बी। दूसरी पंक्ति आ रही है, उसको दूसरे स्तंभ में लिख दो, कितना? सी और डी। तो बच्चों ये आपको मैंने परिवर्त बताया था, ठीक। फिर इसकी विशेषताएं आपको बताई थी, जिसको आपको कहा था मैंने याद कर लेना। अब आगे बात करते हैं बच्चों, अब आती है एकदम नई परिभाषा। क्या परिभाषा है वो? उसका नाम होता है आपका सममित आव्यूह। बच्चों दो होते हैं, मैं तो कहूँगा सममित होता है और एक आपको होता है विषम सममित। तो आपके बच्चों में दोनों केस यहाँ पे लिखा के बता रहा हूँ कि सममित आव्यूह क्या होता है और विषम सममित। देखिए तो बच्चों अब यहाँ पर हम आपको बताएंगे सममित आव्यूह क्या होता है, सही है। फिर इसके बाद विषम वाला केस बताएंगे आपको। तो बच्चों सममित आव्यूह क्या हुआ, स्टार्टिंग आपको उसी से करनी है, आपको ए मानना है कोई वर्ग आव्यूह। देखिए यहाँ पर माना कि, ठीक है बच्चों, माना कि वही कैपिटल ए एक वर्ग आव्यूह है, ठीक है बच्चों। ए क्या होना चाहिए आपका? वर्ग आव्यूह। पहली बात तो ये हो गई कि ए आपका वर्ग आव्यूह होना ही होना चाहिए। अब आगे आओ सममित आव्यूह के लिए, ठीक है। तब तब आव्यूह ए को, ठीक है बच्चों, क्या तब आव्यूह ए को सममित आव्यूह कहते हैं। भैया कब कहते हैं, ये देखो मालूम पड़ गया आपको क्या लिखा है मैंने, ए कोई वर्ग आव्यूह होना चाहिए। फिर क्या ए को हम क्या बोल देंगे, तब आव्यूह ए को सममित आव्यूह कहेंगे या कहते हैं। ठीक है बच्चों, कब कहते हैं, ये देखो कहते हैं यदि। बस बच्चों बहुत बहुत मेन है इसका, आप समझ लो, आप चाहो तो पिछले साल के कुछ पेपर भी दे सकते हो, पाँच छः सालों के। इस प्रकार के सवाल बच्चों आ जाते हैं इनकी परिभाषा के साथ, तो बहुत महत्वपूर्ण आप कह सकते हो सममित आव्यूह। उसके बाद आएगा विषम सममित आव्यूह। क्या बात होती है वो देखो, यदि ए डैश बराबर ए के हो तब, ये इसकी कंडीशन है बच्चों, अच्छे से याद कर लेना ये अच्छे से, कि भैया अगर ए डैश बराबर कितना आ जाए, लौट के ए ही आ जाए, तो किसका केस हुआ वो, सममित आव्यूह का। एक नंबर का सवाल इस प्रकार का बन के आ जाता है आपको, चाहे विकल्प समझ लो कुछ भी, छोटे छोटे जो सवाल आते हैं कि भैया सममित आव्यूह के लिए क्या खाली स्थान छोड़ देगा, भैया ए डैश बराबर ए कर दो, हो गया सवाल सॉल्व। ठीक, तो ये इसकी कंडीशन है बच्चों, ए डैश बराबर ए आपका सममित आव्यूह की कंडीशन होती है। अब किसकी बात आ रही है, विषम वाले की। तो यहाँ देखो ये आपका हो गया विषम सममित आव्यूह। ठीक है, अब आओ बच्चों देखो क्या कहना है, यहां से यहां तक की जो लैंग्वेज है, जो एक परिभाषा है, पूरी वही छाप दो। बस क्या है, सममित की जगह आप ये लगा देना विषम सममित आव्यूह कहते हैं। और यदि का फॉर्मूला मैं अभी लिखाता हूं, देखो क्या, माना कि, ठीक है बच्चों, कैपिटल ए एक क्या है भैया, वर्ग आव्यूह है, सही है। ये तो आपको मैंने बताया पूरा का पूरा वो छापना है, आव्यूह है। तब अब आपको मैंने क्या बताया, क्या लिखेंगे, तब आव्यूह ए को, ठीक है बच्चों, तब आव्यूह ए को विषम, और बच्चों हल्का सा अंतर है, एक कह सकते हो प्लस माइनस वाला अंतर है, देखो कैसे, तब आव्यूह ए को विषम सममित आव्यूह कहते हैं, ठीक है, आव्यूह कहते हैं। अब कब कहते हैं वो भी देखो, यदि आगे बच्चों यदि वाला केस कब होगा भैया वो देखो, जब बच्चों ए डैश बराबर माइनस का ए आ जाए, बस इतनी सी बात है, देखो बात खत्म भैया। कि सममित आव्यूह के होने के लिए पहला क्या केस आ रहा है कि चाहे सममित हो या विषम सममित, एक पॉइंट दोनों में कॉमन आ रहा है कि ए हमारा वर्ग आव्यूह होना चाहिए, दोनों में कॉमन लाइन। अब क्या होगा बच्चों, फिर सममित और विषम सममित में कहाँ से अंतर आ गया, प्लस माइनस का। मैं आपको वही तो कह रहा हूँ, अगर बच्चों आप वहां पर देखेंगे सममित आव्यूह पर, तो यहाँ पर ए डैश बराबर ए, इस ए पर ध्यान लगाओ, इस वाले ए पर, ए डैश के आगे साइन किसका है भैया, किसी नंबर के आगे कुछ भी नंबर है, कोई फंक्शन है, कुछ साइन नहीं दे रखा, किसका साइन मानते हैं, प्लस का। तो सममित में ए के आगे प्लस का साइन है तो सममित की कंडीशन हो गई भैया ए डैश बराबर प्लस ए। अगर प्लस ए की जगह माइनस ए आ गया, विषम सममित, बात खत्म हो गया, बस सममित की बात खत्म हो गई और विषम सममित की। और दोनों बच्चों बहुत बहुत महत्वपूर्ण है, इनकी परिभाषा, इनकी कंडीशन। अब बच्चों इन दोनों को परिभाषा बताने के बाद मैं आऊँगा बच्चों इन पर आधारित, आपको मैंने कहा भी था इससे पिछली क्लास में, इन पर आधारित बच्चों आप देखोगे आपके पास बुक्स होगी प्रमेय दे रखी है, ठीक है। तो मैं बच्चों उन प्रमेयों को आपको कराना चाहूँगा कि किस किस प्रकार से प्रमेय दे रखी है और हमें क्या इसमें सिद्ध करना है। तो अब आएंगे बच्चों प्रमेय की तरफ। तो इसका देखो ये आपको मैंने बता दिया, तो अब प्रमेय वाला पार्ट देखते हैं बच्चों। ये है प्रमेय एक, और बच्चों इसके बाद आप देखोगे एक और प्रमेय है। जब दोनों प्रमेय आप कर लोगे तो तुरंत आपके प्रश्नावली शुरू हो जाएगी। फिर इतना करने के बाद देखो बच्चों, तो यहाँ पर मैं इसको लिखूंगा बच्चों इसकी उत्पत्ति, ठीक है, कुछ ऐसा तो लिखते हैं ना इसको कि कुछ देखो हिंदी में तो भाई बच्चों ऐसे बोलते हैं उत्पत्ति, इंग्लिश में क्या बोलते हैं प्रूफ, कि भैया इसको हम सिद्ध करना चाह रहे हैं कि भैया ये थ्योरम्स है। इंग्लिश में देखो प्रमेय को बोलते हैं थ्योरम्स और उत्पत्ति को प्रूफ। हिंदी में प्रमेय और हिंदी में क्या कहते हैं प्रमेय और उत्पत्ति की सिद्ध करने के लिए। चलो कोई नहीं, आओ आगे। तो बच्चों क्या है यहाँ पर, पहले उसको पढ़ लेते हैं कि आखिरकार प्रमेय में वो क्या कहना चाह रहा है, उसके बाद उसको सिद्ध करेंगे। क्या कह रहा है बच्चों, वास्तविक अवयवों वाले किसी वर्ग आव्यूह के लिए, भैया एक वर्ग आव्यूह मैंने आपको पहले कहा था, सममित की बात आएगी आपकी, विषम सममित की बात आएगी या परिवर्त की बात आएगी, उसमें वर्ग आव्यूह आएगा ही आएगा। नहीं आया आप लिखना भूल गए, आपका नंबर कर सकता है। तो विशेष ध्यान रखना भैया, वर्ग आव्यूह होता ही होता है। के लिए ए प्लस ए डैश ठीक है बच्चों, क्या कह रहा, ए प्लस ए डैश एक सममित आव्यूह है और ए माइनस ए डैश एक विषम सममित आव्यूह होता है। ये सिद्ध करना है हमें कि अगर ए कोई आपका बच्चों क्या है, वर्ग आव्यूह है, तो ए प्लस ए डैश को सिद्ध करो सममित, ए माइनस ए डैश को सिद्ध करो बच्चों क्या, विषम सममित। आपके पास बुक्स है, आराम से दे सकते हो भैया किसको हमें इस प्रकार से दे रखा है। सही है बच्चों, इसको मैं मिटाता हूँ। अब आओ, तो अब सबसे पहला काम क्या है बच्चों, उस पर आप ध्यान दीजिए कि मैं क्या करने वाला हूँ। तो मैं इसको ऐसा लिख दूं, दिया है, ठीक है बच्चों, क्या दिया है कि, अब आप यहां देखेंगे देखो वास्तविक अवयव वाले किसी वर्ग आव्यूह के लिए, तो हमने ये मान लिया कि जो वर्ग आव्यूह है वास्तविक अवयवों का वो ए है। ठीक है बच्चों, दिया है कि कैपिटल ए एक वर्ग आव्यूह है। आप ये भी लिख दो भैया, कोई दिक्कत नहीं, आव्यूह है। ठीक है बच्चों, आओ भैया आगे। इतनी बात आ गई कि दिया है कि ए एक वर्ग आव्यूह है, उसको मैंने ए मान लिया जिस वर्ग आव्यूह की ये बात यहाँ पर कर रहा है। ठीक, हमें क्या सिद्ध करना है बच्चे, ए प्लस ए डैश को एक सममित आव्यूह। ठीक, सममित आव्यूह को मैंने क्या बताया आपको अभी अभी इसी क्लास में थोड़ी देर पहले कि भैया सममित कब होता है, तो आपको देखो यहाँ पर पीछे दिखाने से बेस्ट मैं यहाँ कर देता हूँ। ठीक है बच्चों, सममित कब हुआ था? सममित तभी तो आया था जब भैया ए डैश बराबर ए हो, और ये लिख लो आप पहले सममित, विषम को मैं लिखाऊंगा बाद में, पहले सममित को कर लेते हैं, विषम इसके बाद में करेंगे। सममित आव्यूह के लिए क्या था, ए डैश बराबर ए अगर आ गया तो वो आपका सममित है। इतनी बात क्लियर। यहां सममित किसको दिखाना है आपको, ए प्लस ए डैश को। कह रहा है ए प्लस ए डैश को दिखाओ कि ये भी सममित होगा, तो हम क्या लिखेंगे यहां पर, तब, ठीक है बच्चों, तब ए प्लस ए डैश को, आप इसको यहां लिख दो, सही है बच्चों, तब क्या ए प्लस ए डैश को सममित आव्यूह दिखाने के लिए, ठीक है बच्चों, देखो आव्यूह दिखाने के लिए, आप यहां देखिए किसको दिखाना है सममित आव्यूह बच्चों? इस प्रमेय में ए प्लस ए डैश को सममित आव्यूह दिखाना है। तो मैंने क्या लिखा दिया, तब ए प्लस ए डैश को सममित आव्यूह दिखाने के लिए हम यह सिद्ध करेंगे कि करेंगे कि अब क्या सिद्ध करेंगे, वहां पर आओ भैया। हमें a प्लस ए डैश को बच्चों मैं एक बार और कर रहा हूं, a प्लस ए डैश को सममित दिखाना है, ठीक। मैंने यहाँ सबको लिखा के बता दिया, दिखाने के लिए हम यहाँ सिद्ध करेंगे कि अब की के बाद की लाइन देखो क्या आने वाली है। यहाँ पर आओ दोबारा, ए डैश बराबर ए, अगर भैया ए डैश बराबर ए आता है तो हम कहते हैं भैया सममित है। यहाँ ए प्लस ए डैश आ रहा है तो आप चाहो तो इसकी तुलना कर लो भैया, ए के स्थान पर कितना आ रहा है आपका पूरा। यहां तो ये तो ए की कंडीशन है कि भैया ए सममित है तो ए डैश बराबर ए आ गया, सममित हो गया। यहां सममित किसको दिखाना है, यहां ए को नहीं दिखाना, यहां दिखाना है ए प्लस ए डैश को। तुम क्या सिद्ध करेंगे कि तब सिद्ध करने के लिए आप देखिए, देखो ए प्लस ए डैश का बच्चों whole dash A plus A dash के बराबर आना चाहिए। बस आप कुछ मत करो, ये चीज सिद्ध कर दो कि भैया ए प्लस ए डैश का होल डैश, अगर ए प्लस ए डैश आ जाए तो ये क्या दिखा देगा कि ए प्लस ए डैश आपका सममित आव्यूह है। आपको और क्लियर करना है तो मैं बार बार कहूंगा आप यहां से तुलना कर लो भैया। कैसे, मैंने क्या बताया, जहां पर ए आपका आ रहा है, देखो जहां मैं आपको उंगली से दिखा रहा हूं ये ए है, इस ए की जगह आप देखेंगे ये पूरा पूरा आ गया भैया। ढंग से देखो, ए का डैश और ए के स्थान पर क्या बताया मैंने, ए प्लस ए डैश, तो ए का डैश आ रहा है, इसका मतलब ए प्लस ए डैश का होल डैश किसके बराबर अगर आ जाए ए के, तो क्या कहते हैं सममित। तो यहां पर ए प्लस ए डैश का होल डैश अगर किसके बराबर आ जाए ए प्लस ए डैश के, क्या कह देंगे बच्चों कि ये हमारा सममित आव्यूह है। तो हमको यार ये चीज सिद्ध करनी है, हम यहाँ सिद्ध करेंगे कि ये आपस में बराबर हैं, ठीक। अब क्या करो आप, ए प्लस ए डैश का होल डैश, इसको सॉल्व करते हैं हम एक प्रकार से। किसको सॉल्व करेंगे हम बच्चों, लेफ्ट हैंड साइड को। यहां देखो ए प्लस ए डैश का होल डैश, इसको सॉल्व करते हैं बच्चों, ठीक है ना। इसको सॉल्व करते हैं लेफ्ट हैंड साइड को, लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करो, अगर राइट हैंड साइड आ गया तो हम बोल देंगे कि भैया ए डैश बराबर ये, तो ये हमारा सममित हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करके ये लेके आ जाएंगे, लेफ्ट हैंड साइड को लो, आंसर में क्या लेके आ जाएंगे, राइट हैंड साइड। अब देखो क्या होगा, तो मैंने बच्चों ए प्लस ए डैश का होल डैश ले लिया। आपको प्रॉपर्टी मैंने लिखाई थी इस क्लास में नहीं, इससे पिछली क्लास में। अगर चाहो तो यहाँ लिख लो, कोई दिक्कत नहीं बच्चों, यहाँ लिख लो, कोई दिक्कत नहीं। और मैं तो बोलूँगा साइड में लिख लोगे तो ज़्यादा बेस्ट है, तो मैं आपको साइड में लिखा दूंगा आपको, ठीक है। ये देखिए यहाँ देखो क्या थी प्रॉपर्टी, अगर ए प्लस बी का होल डैश है तो किसके बराबर होता है वो, A dash plus B dash के। ये आपको लिखाया था मैंने इससे पिछली क्लास में, जब आपको मैंने इसकी बताई थी परिवर्त की परिभाषा, उसकी विशेषता। ए प्लस बी का होल डैश कितना होता है बच्चों, बराबर A dash plus B dash. इस फॉर्मूले को यहां लगा दो, इस पूरे फॉर्मूले को जहां मैं हाथ से आपको दिखा रहा हूं यहां लगा दो भैया। चाहो तो तुलना कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। चलो तुलना करते हैं। ए ए ए की जगह ये आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं। बी बी की जगह कितना आ रहा है, ए डैश। चाहो इसको यहां लिख लो बच्चों, ए की जगह ए आ रहा है, बी की जगह कितना आ रहा है, ए डैश। अलग से लिख लो कहीं रफ में, फॉर्मूला यहाँ सामने लिख के बता दो। और ये काम भैया ए की जगह कितना आ रहा है, बी की जगह कितना आ रहा है, वो साइड में कहीं लिख लो कि कंफ्यूजन ना हो। एक बार देख लो, ए की जगह ए, बी की जगह ए डैश, लगाओ फॉर्मूला क्या होता है, A dash plus B dash. तो यहाँ कितना आ जाएगा आपका, A dash plus A dash, A dash आ गया, प्लस प्लस यहां क्या आ रहा है, बी का डैश, बी की जगह कितना आ रहा है, यहां देखो बी की जगह कितना आ रहा है, ए डैश, तो ये आ जाएगा आपका ए डैश का भी होल डैश, ए डैश। बच्चों ये भी प्रॉपर्टी आपको बताई थी मैंने, अगर किसी भी जैसे ए डैश का होल डैश अगर है तो किसके बराबर होता है बच्चों, वो ए के, डैश का भी डैश ए के बराबर आ जाता है। मतलब आप कह सकते हो कि डैश का डैश डैश हट जाते हैं, ए ए डैश को ए डैश एन दो, ए डैश का क्या आ रहा है डैश, कितना हो जाएगा आपका ए। तो अब आप यहां देखिए, इसलिए ए प्लस ए डैश का होल डैश आपने निकाला, कितना आ गया वो, ए प्लस ए डैश। बच्चों ये तो एक ही बात है ना, ए डैश प्लस ए बोल दो या क्या बोल दो, A plus A dash, plus में ए प्लस बी या बी प्लस ए, एक ही बात होती है, ठीक है।
Final line A plus A dash का होल डैश किसके बराबर आ गया, ए प्लस ए डैश। मुझे अब आप एक चीज देख के बताओ जो हमें सिद्ध करना था, क्या सिद्ध करना था, ए प्लस ए डैश को सममित। तो ए प्लस ए डैश को सममित करने के लिए मैंने आपको क्या बताया था, क्या चीज़ सिद्ध करेंगे कि ए प्लस ए डैश का होल डैश किसके बराबर आना चाहिए, ए प्लस ए डैश के। यहाँ क्या आ गया, ए प्लस ए डैश का होल डैश किसके बराबर आ गया, ए प्लस ए डैश के बराबर आ गया। क्या सिद्ध हो गया इससे कि ए प्लस ए डैश एक सममित आव्यूह है। खत्म। ये चीज किसको दिखानी है बच्चों, ए माइनस ए डैश को विषम। विषम में आपको क्या बताया मैंने अभी इसी क्लास में, विषम में प्लस की जगह साइन क्या आता है, ए डैश बराबर माइनस ए, बस माइनस का साइन आ जाए तो विषम वाला भी केस खत्म। अब आप देखो मैं क्या करने वाला हूं विषम के लिए, ठीक है। तो ये तो बच्चों इतना आ गया, अब हम करेंगे आगे वाला ए माइनस ए डैश है। देखो अब ठीक है बच्चों, क्या देखो अब ए माइनस ए डैश को, वो तो बच्चों मैंने दिखा दिया ना आपको, ए प्लस ए डैश हमारा सममित आव्यूह आपका आ गया। अब क्या, अब ए माइनस ए डैश को क्या दिखाना है प्रमेय के अनुसार, विषम। तुम क्या लिखेंगे, अब ए माइनस ए डैश को विषम, विषम सममित, ठीक है बच्चों, क्या लिखेंगे वही लाइन। अब ए माइनस ए डैश को विषम सममित आव्यूह दिखाने के लिए, आव्यूह दिखाने के लिए, सही है, दिखाने के लिए, ठीक बच्चों, दिखाने के लिए क्या करेंगे हम, यह सिद्ध करेंगे कि, क्या सिद्ध करेंगे बच्चों, करेंगे कि, चलो जब a प्लस ए डैश को मैंने सममित आव्यूह दिखाना चाहा तो क्या सिद्ध करना चाहा कि भैया a प्लस ए डैश का होल डैश, जैसा आपको पूरा कराया है, किसके बराबर आएगा, ए प्लस ए डैश के। आपको हमने अच्छे से बता दिया। अब किसको दिखाना है, ए माइनस ए डैश को कहना विषम दिखाओ। तो इसका मतलब क्या हुआ, यहां देखो, आओ चलो पहले विषम के लिए क्या होता है बच्चों, ए डैश बराबर माइनस का ए आ जाए भैया। विषम में ये तो होता है, आपको जो बताया विषम सममित का केस ये तो है कि ए डैश बराबर कितना आ जाए आपका, माइनस ए, विषम सममित आव्यूह है आपका, ठीक। अब क्या हुआ यहाँ पर, ए माइनस ए डैश को दिखाना है बच्चों विषम, वही चीज़ जो मैंने प्लस के लिए की बस आपको माइनस के लिए करना है। ए की तुलना, ये देखो यहाँ पर ए आ रहा है, ए की जगह आपका अब ये पूरा आ गया। अब इससे पिछले क्या आया था, ए की जगह क्या आ रहा था, ए प्लस ए डैश, यहाँ ए की जगह कितना आ रहा है, ए माइनस ए डैश। तुम क्या सिद्ध करेंगे, ए माइनस ए डैश का होल डैश। बच्चों यहां देखो ना, ये तो ए डैश है ना, ध्यान से देखो ए का डैश है, ए के स्थान पर डबल लाइन मैंने कर दी भैया, ए के स्थान पर ये आ रहा है। विषम के लिए ए का डैश बराबर माइनस ए आना चाहिए, तो ए का डैश मतलब ए माइनस ए डैश का होल डैश किसके बराबर आना चाहिए, minus A minus A dash के बच्चों। अगर ए माइनस ए डैश का होल डैश इसी के बराबर आ गया माइनस में ए माइनस ए डैश के, तो ये सिद्ध हो जाएगा कि ये जो दे रखा है विषम सममित है। अब क्या करेंगे, वही लेफ्ट हैंड साइड आप कह सकते हो, ए माइनस ए डैश का मैंने क्या सॉल्व कर लिया, होल डैश। एक प्रकार से क्या लेफ्ट हैंड साइड ले लिया भैया। अब इसको सॉल्व करते हैं, राइट हैंड साइड आएगा, सवाल खत्म। अब देखो बच्चों होल डैश आ रहा है आपका, होल डैश, होल डैश का फॉर्मूला वही जैसा आपको बताया था मैंने, क्या बताया था, अगर आपका ए प्लस बी है उसका डैश है तो आप ये कर दो भैया A dash plus B dash, कोई दिक्कत नहीं। और यही चीज़ बच्चों ऐसे प्लस के लिए तो माइनस के लिए भी आप बना सकते हो, क्या कि भैया अगर ए माइनस बी का होल डैश है तो इसी प्रकार ऐसा टूट जाएगा, ये आप इसको ऐसा कर लो, ये लो। प्लस के लिए भी जो आपको मैंने वो दिखाई थी प्रॉपर्टीज, प्लस के लिए इसी प्रकार आप माइनस के लिए बना सकते हो अगर माइनस में आपको यूज़ करना पड़ रहा है, ठीक है। तो माइनस का हमने देखो यहाँ पर यूज़ हो रहा है तो माइनस के लिए आपको लिख के बता दिया। अब देखो क्या होगा फॉर्मूला, तुलना करो पहले, ए ए ए की जगह ए आ रहा है, बी की जगह ए डैश, चाहो तो यहाँ लिखो फिर कुछ गलती ना हो जाए बस, ए की जगह ए आ रहा है, बी की जगह कितना आ रहा है आपका ए डैश। लगा दो फॉर्मूला, क्या होता है formula, A dash minus B dash, मतलब ए का डैश माइनस बी का डैश आ रहा है, बी को मैंने क्या देख माना कितना आ रहा है बी, ए डैश, फिर आपका आ गया ए डैश का होल डैश।
ठीक, दोबारा आ गया ए डैश का होल डैश, देखो ए डैश माइनस ए, आप यहाँ भी लिख लो भैया ए डैश का होल डैश बराबर कितना। बच्चों जब ये मान लो अगर पेपर में पर में आ गई, चाहे आपका चलो एन में कहूँगा मैं, हमारे तो सिंपल होते हैं, तो आपको ये फॉर्मूले साथ साथ लिख के बताने पड़ेंगे कि भैया ये फॉर्मूला हम यहाँ पर लगा रहे हैं तो इस प्रकार ये ब्रेक हो रहा है, ठीक है, इसको नोट करना। ए डैश माइनस का ए आ गया आपका, ठीक है। अब आगे क्या होगा बच्चों, हमने ये काम किया, इस पूरे में माइनस का साइन कॉमन ले लिया भैया। देखो क्या होगा, कॉमन लेंगे तो आपको पता है जब माइनस का साइन कॉमन लेंगे या बाहर लेंगे तो इसके जो साइन आ रहे हैं दोनों के चेंज हो जाएंगे, मतलब जो आपका ए डैश अभी प्लस का है वो माइनस का हो जाएगा और माइनस का ए प्लस का, तो ये कुछ ऐसा नहीं हो जाएगा ए माइनस का ए डैश। अब आप जरा यहां ध्यान से देखो भैया, ये लाइन जो आई है ए माइनस ए डैश का होल डैश किसके बराबर आ गया, minus A minus A dash के, जो हमको विषम सममित आव्यूह के लिए दिखाना था। देखो ए माइनस ए डैश का होल डैश किसके बराबर आ गया, minus A minus A dash बराबर आ गए। आपका सममित आव्यूह भी सत्यापित होता है और इसी के साथ आपकी प्रमेय फर्स्ट खत्म। आगे बच्चों आपको अच्छे से प्रैक्टिस कर लो बस कि भैया सममित के लिए ए डैश बराबर ए आना चाहिए, विषम के लिए ए डैश बराबर माइनस ए। बस आपको जो सिद्ध करना था ए प्लस ए डैश को सममित, ए माइनस ए डैश को विषम सममित सिद्ध करना था बच्चों। तो उसमें क्या हुआ, ए के स्थान पर मैं देखो आपको अब ये फिनिशिंग हो रहा है, आगे बढ़ने से पहले बस आपको मैं एक बार और हिंट देना चाहूँगा कि जैसा हम कह रहे थे ए डैश बराबर ए सममित के लिए, वहां किसको दिखाना था, ए प्लस ए डैश को। ए के स्थान पर बस ए प्लस ए डैश कर दो, कुछ ऐसा मैंने दिखा दिया था आपको, और वही केस माइनस के लिए, बस तुलना कर लो कि भैया ए के स्थान पर क्या आ रहा है। बढ़ते हैं बच्चों कहाँ अपनी अगली थ्योरम्स की तरफ या प्रमेय। बच्चों ये आपकी यहां आ गई, देखो उत्पत्ति। तो आपको मैंने अभी क्या बताया, प्रमेय एक में ए प्लस ए डैश और ए माइनस ए डैश कौन कौन से आव्यूह होते हैं, प्लस वाला होता है सममित और माइनस वाला क्या होता है, ए माइनस ए डैश वाला विषम सममित। याद रखना है और उसको जो आपको बताया करना भी है। आओ दूसरे वाले पे क्या दे रखा है, किसी वर्ग आव्यूह को, फिर आगे देखो, बिना वर्ग आव्यूह के तो शुरुआत ही नहीं होने की, ना परिवर्त की, ना सममित की, ना विषम सममित की। नोट करना इस पॉइंट को। किसी वर्ग आव्यूह को एक सममित तथा एक विषम सममित के योगफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, कोई आपका वर्ग आव्यूह है, ठीक, उसको आप पहले मान लो, तब मैं आपको बताऊंगा। देखो माना कि, ठीक है बच्चों, क्या माना कि हम ए मान लेते हैं, माना कि कैपिटल ए एक क्या है आपका वर्ग आव्यूह है, ठीक है भैया। अब क्या हुआ, ए मैंने बच्चों क्या मान लिया, एक वर्ग आव्यूह मान लिया जिसकी वो बात कह रहा है। क्या कह रहा है उसके बाद, कह रहा है उस वर्ग आव्यूह को हम एक विषम में और एक सम में, जो होता है आपका सममित और विषम सममित, उसके योगफल के रूप में लिख सकते हैं। ये हमको बताना है। देखो अब ए मैंने क्या मान लिया बच्चों, वर्ग आव्यूह। अब मैं जो बच्चों आपको स्टेप यहाँ पर करने जा रहा हूँ उस स्टेप को नोट करना बस, आप जैसे नोट करोगे आपकी ये जो प्रमेय है वो भी आपकी समाप्त। देखो क्या, तब देखो बच्चों मैं क्या करना चाह रहा हूँ, बहुत बहुत मतलब आप समझ लो दोनों प्रमेय जो हुई हैं, एक पहली वाली कराई आपको, एक दूसरी, पेपर के हिसाब से बहुत बहुत मेन है बच्चों। और मैं तो कह रहा हूँ इसका तो आपको जो देखो प्रमेय दो का तो सवाल भी आपको मिलेंगे एक्सरसाइज में जब हम कराएंगे आपको, ठीक है। ए वर्ग आव्यूह है, तब ए को लिख दो बच्चों, ए को मैं ऐसा लिख दूं कोई दिक्कत तो नहीं है, एक बटे दो ए प्लस एक बटे दो ए। बताओ बच्चों कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए इसमें भैया। एक बटे दो, एक बटे दो को जोड़ोगे तो एक ही तो आता है। यहां भैया कुछ नहीं लिखा हुआ तो मुझे बताएं यहां पर ये तो होगा एक, ठीक, वो भी क्लियर हो गया कि भैया इस ए को लिख दिया एक बटे दो ए प्लस एक बटे दो ए, इतनी बात, पहला स्टेप खत्म कि मैंने इसको ऐसे लिख दिया। अब मैं क्या करने वाला हूँ वो देखो बच्चों, एक बटे दो ए प्लस एक बटे दो ए, इसको तो आपने वैसे लिख दिया। अब नयापन क्या होने वाला है वो देखो, हमने बच्चों इसमें एक बटे दो ए डैश क्या किया हमने, एक बटे दो बच्चों ए डैश, मतलब आपने यहाँ पर अगर एक बटे दो नहीं लगाया फिर गलती हो जाएगी। ये तो बच्चों मैंने तोड़ के बता दिया, देखो अच्छे से देख लो पहले, कोई दिक्कत नहीं है, आ गया। अब एक बटे दो ए डैश को प्लस कर दिया और इतना ही माइनस, ये देखो इतना ही हमने क्या कर दिया बच्चों, माइनस। इसको तोड़ा, एक बटे दो ए डैश को प्लस करो माइनस, इतनी बात खत्म। अब क्या हुआ आगे देखो, आगे भी नोट करते हैं हम बच्चों क्या कर रहे हैं अब, जो एक देखो मैं यहाँ पर आपके लिए निशान लगाना चाहूँगा, ये वाला और आपका एक ये वाला, मतलब आप, मेरा मतलब क्या है कहने का, तो एक बटे दो ए आ रहा है, इसको ए डैश के साथ पकड़ लो जो प्लस का है, और जो एक बटे दो आ रहा है दूसरा वाला उसको माइनस के साथ पकड़ लो। कैसे देखो, मतलब ए ए डैश के साथ प्लस में, ए ए डैश माइनस में, देखो ऐसे। और बच्चों जो मैंने निशान लगा रखा है मैंने उसको ले लिया है भैया साथ में ना, कि ये प्लस वाला प्लस के साथ, तो आपका ये आ जाएगा ए प्लस ए डैश। देखो एक बटे दो ए प्लस एक बटे दो ए डैश, दोनों में कॉमन सी बात है, बाहर क्या आ सकता है उभयनिष्ठ एक बटे दो, अंदर क्या बच जाएगा ए प्लस ए डैश। ऐसी अब क्या बच गया है उसको देख लो, देखो ये वाला, ये मैंने को हल्का सा निशान लगा दिया अलग अलग, इसमें इसमें कॉमन क्या आ जाएगा उभयनिष्ठ एक बटे दो, उसको बाहर ले लो, और ये कितना आ गया आपका ए माइनस का ए डैश। ठीक है, इतना क्लियर हो गया आपका कि भैया आव्यूह हमने ए माना वर्ग आव्यूह, उसको किस में लिखना है, हमें क्या दिखाना है, सममित और विषम सममित के योगफल के रूप में। अब उसको बनाना है, कैसे बनाना है, पहले तोड़ दिया, फिर एक बटे दो ए डैश प्लस किया उतना माइनस, और दोनों को पकड़ लिया, एक बार ए को ए डैश के साथ प्लस में और ए को ए डैश के साथ माइनस में, इतनी बात खत्म। अब क्या होगा देखो, हमने बच्चों क्या कर लिया, जो एक बटे दो प्लस में आ रहा है ए प्लस ए डैश के साथ, उसको मान लिया कैपिटल पी। क्या मान लिया बच्चों उसको मैंने पूरे को कि भैया कैपिटल पी है, और दूसरे वाले को क्या मान लिया मैंने भैया कैपिटल क्यू। आप यहां पर लिख सकते हो जहां बच्चों कैपिटल पी मैंने क्या माना, एक बटे दो ए प्लस ए डैश तो हमारा पी है, ठीक, ये भी आपको लिखना पड़ेगा साइड में। क्यू क्या है आपका एक बटे दो ए माइनस का ए डैश। जब आप मानोगे तो यहाँ आपको लिख के बताना पड़ेगा कि भैया इसको मैंने पी मान लिया, इसको मैंने क्यू मान लिया, ठीक। तो अब जरा बच्चों इस पर विशेष ध्यान देना, क्या सिद्ध करना था कि किसी वर्ग आव्यूह को सममित और विषम सममित के योगफल के रूप में लिख सकते हैं। तो अब मैंने बच्चों पूरी इसकी सेटिंग की, आप देख सकते हो पूरी जांच पड़ताल टोटल इसको ब्रेक करके दिखा दिया। प्लस वाले को मान लिया पी और दूसरे वाले को बच्चों मैंने क्या मान लिया क्यू।
अब मैं क्या सिद्ध करूंगा बच्चों, क्या सिद्ध करूंगा कि जो इसमें बच्चों P आ रहा है, P आप चाहो तो दे सकते हो, P किसको मैंने माना था, प्लस वाले को, वो आपका सममित है, और जो आपका Q आ रहा है वो आपका विषम सममित है। बस आप ये दिखा दो कि P जो हमने माना है कौन सा P, प्लस वाला वो सममित है, और Q जो आ रहा है माइनस वाला वो भी विषम सममित है। तो आपका आंसर तो वही आ गया, क्योंकि A बराबर हो गया सममित प्लस विषम सममित। तुम क्या लिखेंगे यहाँ पर, यहां हम, ठीक है बच्चों, यहां हम कैपिटल P को सममित तथा कैपिटल Q को, ठीक है बच्चों, P जो आ रहा है प्लस वाला, ध्यान रखना जरा, इसमें गलती मत करना, वो आपको दिखाना होगा प्लस वाला हमेशा सममित और माइनस वाला विषम सममित, ठीक है, और Q को विषम सममित, ठीक है बच्चों, यहां हम P को सममित तथा Q को विषम सममित आव्यूह सिद्ध करेंगे। आव्यूह क्या बच्चों, सिद्ध करेंगे। अब आओ बच्चों, तो क्या है भैया, एक बार हल्की सी समरी और देख लो। ए को मैंने तोड़ दिया एक बटे दो, ए प्लस एक बटे दो में। उसके बाद अगले स्टेप में मैंने क्या किया, एक बटे दो ए डैश प्लस कर दिया, उतना ही माइनस, सिंपल सी बात है। प्लस वाला एक बार ले लो इसके साथ, एक बार माइनस वाले के साथ, इसको पी मानो क्यू, ठीक, जो माना है यहाँ लिख के बता दो भैया ये पी है क्यू है। अब प्लस वाला जो मैं बार बार कह रहा हूँ, जो प्लस वाला था हमारा ए प्लस ए डैश, उसको दिखाना होगा सममित, और क्यू को दिखाएंगे विषम सममित। क्यों दिखाना है बच्चों, ये आपको अभी पीछे से मालूम पड़ने वाला है जो मैं करने वाला हूँ, देखो अभी। तो यहाँ पर अब ये देखेंगे बच्चों पी के, ठीक है बच्चों, क्या पी के सममित के लिए। अब मैं यहाँ क्या करने वाला हूँ, P जो हमारा था पूरा, जो मैंने P माना था उसको क्या दिखाऊंगा, सममित। अब देखो सममित के लिए अगर P सममित है तो क्या दिखाएंगे, देखो यहां हम सिद्ध करेंगे कि करेंगे कि बच्चों अगर कोई आव्यूह सममित है तो उसके लिए क्या होता है, ए डैश बराबर ए। अगर ए की बात करें, यहां P को सममित दिखाना है तो P डैश बराबर की आना, क्या आना चाहिए आपका P, पी डैश बराबर पी आना चाहिए। जैसे पी डैश बराबर पी आया तो जो पी हमने पूरा माना है अभी पीछे एक बटे दो ए प्लस ए डैश, वो आपका सममित आव्यूह हो जाएगा। जैसे पी डैश बराबर पी आया, अब देखो क्या होने वाला है बच्चों, पी डैश बराबर पी, आपको पता है पी डैश, देखो मैं यहाँ पर लिख दूंगा पी डैश को किसके बराबर दिखाना है बच्चों, एक बार और सोच लो, वन अपॉन ये आपका पी के बराबर, ठीक, क्योंकि मेन पॉइंट है यहाँ पर आपकी गलती ना हो जाए। पी डैश बराबर पी की वैल्यू मैं आपको चाहो तो दिखा दूं पीछे से, पी की वैल्यू क्या है, एक बटे दो ए प्लस ए डैश। तो अब आप यहाँ देखो, मैं कर रहा हूँ पी का डैश, तो इसका मतलब क्या होगा, एक बटे दो ए प्लस ए डैश का होल डैश। ये तो हुआ कि भैया पी को सममित दिखाने के लिए पी डैश बराबर पी आना चाहिए, तो मैंने पी डैश निकाल लिया, पी मुझको पता है ये है भैया, ये तो है पी एक बटे दो ए प्लस ए डैश का होल डैश, ठीक। ये प्रॉपर्टी भी मैं आपको लिखा चुका हूँ इससे पिछली क्लास में, जब आपको मैंने परिवर्त बताया था, क्या बताया था ये भी देख लो चलो, कि अगर बच्चों के ए का होल डैश है तो इसका आंसर कितना आता है आपका, के ए डैश। ये तो आता है, के के स्थान पर आपका आ रहा है एक बटे दो, कॉन्स्टेंट होता है के, तो ये कितना आ जाएगा आपका एक बटे दो ए प्लस ए डैश का होल डैश आ गया, क्योंकि कांस्टेंट पर इफेक्ट नहीं पड़ता डैश का। अब क्या हुआ बच्चों, देखो एक बटे दो ए प्लस ए डैश का होल डैश, कौन सा फॉर्मूला जो आपको अभी बताया है पर में एक में पूरा, आप चाहो तो लिख दो, कोई दिक्कत नहीं भैया। क्या होता है, ए प्लस बी का होल डैश बराबर कितना बताया था आपको, A dash plus B dash, लगा दो यहाँ पर, कितना आ जाएगा आपका लगा के, ए प्लस ए डैश का बच्चों, इसको थोड़ा सा यहाँ पर हटा दो तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, ये जो है ऐसे देखो, ठीक है, एक बटे दो यहाँ आ गया, ए प्लस ए डैश का होल डैश एक बटे दो ए प्लस, वही काम करें जो मैंने पहले फर्स्ट में किया था। अब ये ऐसे रहा whole dash A plus A dash का डैश, बच्चों ए डैश का डैश कितना आता है, ए डैश का डैश कितना आता है आपका ए, तो ये आ गया आपका भैया ए। ठीक है, देखिए बच्चों ए यहाँ पर ए प्लस ए डैश का होल डैश फॉर्मूले से खोल दिया, A dash plus A dash का डैश, ए डैश का डैश कितना आता है ए, पूरी वैल्यू कितनी आ गई आपकी ए डैश प्लस ए। आप चाहो तो चेक कर लो भैया, ये पूरी वैल्यू एक बटे दो ए प्लस ए डैश किसके बराबर है पी के, तो आपका पी डैश बराबर क्या आ गया पी। पूरा वही काम है, पी को सममित दिखाना है बस, इसका बाद पॉइंट नोट करना है, जो प्लस वाला पॉइंट है उसको सममित दिखाना होता है, माइनस वाले को विषम सममित। सममित के लिए पी डैश बराबर पी दिखाएंगे, पी डैश पी की वैल्यू कर दी और डैश, पहले ये फॉर्मूला खोल दिया, फिर सेकंड और थर्ड। अब किसको दिखाएंगे, क्यू वाले को विषम, क्यू के विषम, ठीक है, विषम सममित के लिए। तो बच्चों क्यू को आपको क्या दिखाना है, विषम। देखो मैं बार बार कह रहा हूँ, भूलना मत इसको। तो हम क्या करेंगे, यहां हम सिद्ध करेंगे कि क्या सिद्ध करेंगे बच्चों, क्या आता है इसमें, क्या आता है विषम में। जैसे ए की बात करें, ए डैश बराबर माइनस ए, ए के लिए होता है, किसको सिद्ध करना है यहाँ पर, क्यू वाले को। तो क्या आएगा आपका, क्यू डैश बराबर माइनस के क्यू। अब जैसे मैंने पी डैश के लिए काम किया वो आपको क्यू डैश के लिए करना है। क्यू की वैल्यू कैसी थी, माइनस में, तो आप यहाँ देखो क्यू का डैश देखो one upon two A minus A dash जो था आपको पता होगा, one upon two A minus का ए डैश, उसका यहां से क्या आ जाएगा बच्चों, होल डैश, क्योंकि ये पी की वैल्यू थी अंदर वाली। देखो मैंने स्पेशल दिखाने के लिए ये पूरा पी को रख दिया रेड लाइन में, ये रेड लाइन आपका क्यू है, वन अपॉइंट टू ये पूरे का होल डैश कर लो, के की जगह एक बटे दो, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो इफेक्ट कहाँ पड़ेगा बच्चों, ए माइनस ए डैश के होल डैश पर, मतलब आपका ऐसा आ जाएगा ये ए माइनस ए डैश का होल डैश। लगाओ भैया बच्चों, क्या फॉर्मूला है, जो प्लस के लिए फॉर्मूला खुलता है आपको पता है माइनस के लिए भी खुल जाएगा, तो आपका कितना आ जाएगा ये A dash minus A dash का भी होल डैश। आगे आओ, बच्चों ए डैश तो आने दो, ए डैश का होल डैश देखो कितनी बार रिपीट हो गया फॉर्मूला भी, कितना आता है आपका ए। हमने एक काम ये किया बच्चों, इस दोनों में माइनस का साइन कॉमन ले लिया, तो माइनस का हो गया एक बटे दो ए माइनस ए डैश। आपको क्या बताया, जो रेड लाइन से दिखा रखा है वो P की वैल्यू है, अगर यहाँ Q है तो Q की वैल्यू है। एक बटे दो ए माइनस एक बटे दस, एक बटे दो ए माइनस का ए डैश, तो ये क्या आ गया माइनस का Q। जो P का डैश करके सॉल्व किया प्लस के लिए सेम टू सेम, बस आप माइनस के लिए कर दो, एक बटे दो कॉन्स्टेंट है उस पर डैश नहीं आता, और उसको खोलते रहो इन फॉर्मूलों से, तो आप ये देखेंगे कितना आ गया क्यू डैश बराबर माइनस क्यू। तो क्या सिद्ध हुआ कि P, एक बार देखो पीछे जरा खत्म हो गए, कि जो मैंने A बराबर P प्लस क्यू लिखा था उसमें मैंने P को क्या दिखा दिया सममित, और Q को क्या दिखा दिया मैंने विषम सममित। तो अब इसका मतलब क्या हुआ कि कोई सा भी वर्ग आव्यूह सममित और विषम सममित के योग के रूप में लिखा जा सकता है। बस बच्चों ये आपका ख़त्म। और मैं इसको बस आखिरी में यहाँ पर ये लिखना चाहूँगा, ये लाइन जो है बच्चों इसको तो देखो पीछे करेंगे, अतः आप यहाँ लिखो बच्चों P आपका क्या होगा सममित, और बच्चों Q क्या होगा आपका विषम सममित। बस जी ये आपकी प्रमेय खत्म। बाकी तो आपको मैं सब दिखाई दिया है कि A बराबर P प्लस क्यू जो था आपका उसमें P आपका होता है सममित, किस प्रकार दिखाना है इसको बच्चों सिद्ध भी करना है, हमें दिखा दिया ऐसी Q वाला। इसी के साथ प्रमेय खत्म, क्लास भी खत्म। अब मिलेंगे आपसे नई क्लास में प्रश्नावली के साथ, तब तक इसको आप अच्छे से अभ्यास कीजिए, ठीक है।